आइए शुरू करते हैं अगला भाग, जिसमें हम लोग डिस्कस करेंगे ते चैप्टर नंबर तेरह, चौदह और कोशिश करेंगे पंद्रहवां चैप्टर, जो जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो जाएँगे। और इसमें कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं तेरह, चौदह, पंद्रह में, लेकिन इसके पहले जो चैप्टर्स थे वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट थे इसके पहले वाले भाग में। तो शुरू करते हैं आइए। गर्मी के दिनों में विभिन्न स्थानों पर लोगों द्वारा पानी पिलाने की व्यवस्था को प्याऊ कहा जाता है, आप लोग भी जानते होंगे। गर्मी के सीज़न में जगह जगह पर प्याऊ रखे रहते हैं, यानी मिट्टी के बर्तनों में या अन्य बर्तनों में पानी भर के रख दिया जाता है। रास्तों में या अन्य जगहों पर जहाँ पर आने जाने वाले लोग आराम से उस पानी को पी सकें। पेड़ पौधों को जिन पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है वे पानी में घुलकर जड़ों द्वारा पौधे के विभिन्न भागों तक पहुँचते हैं। तो ये एक छोटी सी जानकारी है कि पेड़ पौधों को जिन पोषक तत्वों की ज़रूरत होती है वे पानी में घुलकर जड़ों द्वारा पौधे के विभिन्न भागों तक पहुँचते हैं। सिंचाई में पानी की मात्रा फसलों के प्रकार पर निर्भर करती है, ये एक फैक्ट है। यानी कुछ फसलों को अधिक पानी की आवश्यकता होती है और कुछ फसलों को कम पानी की आवश्यकता होती है। जो अधिक पानी की आवश्यकता वाली फसल है अपने यहाँ, वो धान है। धान को अधिक पानी की आवश्यकता होती है और कुछ फसलों को जिनको कम पानी की आवश्यकता होती है उनमें गेहूँ, चना, मटर, सरसों आदि चीज़ें आती हैं। जबकि कुछ फसलों को पानी के साथ साथ तेज़ धूप की भी आवश्यकता होती है, जैसे ककड़ी, तरबूज, खरबूजा, ये मेनली जायद की फसलें हैं, तो इनको पानी के साथ साथ तेज़ धूप की भी आवश्यकता होती है। भूमिगत जल का पुनर्भरण, जल ही जीवन है, इस बारे में सब बात करते हैं, लेकिन जल कहाँ से आता है और इसे कैसे एकत्र करके रखना है, इसके बारे में हम सबको सोचना आवश्यक है। पहले लोग पानी के लिए नदी एवं झीलों के अलावा तालाबों और कुओं पर निर्भर रहते थे, परंतु आजकल लोग बिजली चालित मशीनों का प्रयोग ज़्यादा कर रहे हैं और पारंपरिक तौर तरीकों से दूर होते जा रहे हैं। हैंड पंप, ट्यूबवेल या जिसको नलकूप भी कहते हैं, बोरवेल के द्वारा भूमिगत जल को लगातार निकाला जा रहा है। इसका परिणाम यह होता जा रहा है कि लोग ज़मीन से पानी तो निकालते जाते हैं, लेकिन ज़मीन के अंदर पानी के स्तर को बनाए रखने का कोई उपाय नहीं करते हैं।
यदि भूमिगत जल को लगातार निकालते रहे तो आने वाले समय में सभी को जल की कमी का सामना करना पड़ेगा। यद्यपि बारिश प्रत्येक वर्ष होती है, परंतु पानी उतनी तेज़ी से भूमि के अंदर नहीं जा पाता और उसका बड़ा हिस्सा ऊपरी सतह से होकर निकल जाता है। इस कारण ज़मीन में पानी का स्तर पुनः उस स्तर को प्राप्त नहीं कर पाता। लोग इसे समझ नहीं पा रहे हैं, जिसके कारण पानी की समस्या पैदा हो रही है। तो आजकल देखते होंगे बहुत सारे स्टेट्स में पानी की समस्या शायद इसी वजह से है, क्योंकि अब पहले के जैसे साधनों का प्रयोग नहीं किया जाता है, कुओं का और तालाबों का। अब तो सीधे पहले के टाइम पे मैक्सिमम गाँव में क्या होता था, बहुत ज़्यादा एक तालाब होता था और कुछ कुएँ होते थे। लेकिन वर्तमान समय में देखा जाए तो हर घर में ही सबमर्सिबल की बोरिंग होती है, जिसके द्वारा पानी निकाला जाता है। तो जिस स्पीड से पानी आजकल निकल रहा है, उस स्पीड से भूमिगत जल का निर्माण नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से मैक्सिमम जगह पे पानी की समस्या आ रही है। आज जल संरक्षण के कई तरीके अपनाए जा रहे हैं। हमें पारंपरिक तौर तरीकों को भी अपनाना होगा, जिससे वर्षा का पानी एकत्र किया जा सके। पुराने तालाबों एवं कुओं को फिर से जीवित करना होगा। शहरी क्षेत्रों में लोगों को अपने घर घर की छत से बारिश का पानी जमा करने की व्यवस्था करनी होगी। अपने आसपास वर्षा के जल को ज़मीन के अंदर पहुँचाने का प्रयास करना होगा। इसके अतिरिक्त जल का सावधानी पूर्वक उपयोग करके हम स्वयं के स्तर पर भी जल का बचाव कर सकते हैं। तो कुछ उदाहरण दिए गए हैं कैसे क्या क्या करके हम लोग जल को बचा सकते हैं। नंबर एक, जितने पानी की आवश्यकता हो उतना ही उपयोग करना चाहिए। नल को इस्तेमाल करने के बाद बंद कर दें। और तीसरा ऑप्शन है, टपकते या रिसते नल की मरम्मत तुरंत करवाएँ। ब्रश करते समय नल को खुला न छोड़ें। रसोई घर में बाल्टी या टब में बर्तन धोएँ। पानी की बोतल में बचे हुए जल को फेंकने के बजाय उसे पौधों में डाल दें। तालाबों, नदियों एवं कुओं के जल को दूषित न करें, उसमें कचरा न फेंकें। तो ये इतने ऑप्शन हैं जो हम लोगों को करने चाहिए अगर जल को हमें बचा के रखना है तो। इतनी चीज़ें ज़रूरी हैं, इसे भी जानें। सिंचाई के लिए ड्रिप, ड्रिप का मतलब है कि किसी एक वॉल्व के द्वारा पानी को सीधे बूंद बूंद करके पौधे की जड़ में पहुँचाया जाता है सीधे।
और स्प्रिंकलर का मतलब है छिड़काव, इसको हम लोग पिछले पार्ट में पढ़ भी चुके हैं। तो इसके द्वारा कुछ फव्वारे लगाए जाते हैं खेत के बीचों बीच में, जिसके द्वारा फव्वारों की मदद से पूरे खेत में पौधों को पानी केवल छिड़काव विधि से दिया जाता है, जिसमें पानी काफ़ी कम लगता है। जल संरक्षण को लेकर सभी को जागरूक होना चाहिए, यह सब लोगों के एकजुट प्रयास से ही संभव है। जैसे यहाँ पर <clears throat> ये जो क्वेश्चन है और ये सीटेट में एक बार पूछा गया है। यहाँ पे जो सीमा के मोहल्ले में दो पुराने कुएँ हैं जो अब सूख गए हैं, उसकी दादी बताती हैं कि लगभग पंद्रह बीस साल पहले तक उसमें पानी था। क्या कुएँ सूखने की निम्नलिखित वजह हो सकती हैं? तो उसमें जो सीटेट में ये क्वेश्चन पूछा गया था तो उसमें यही दिया हुआ था कि आज से पंद्रह बीस साल पहले एक गांव में कुएँ कुओं में पानी था, लेकिन उनके सूखने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं, और उसमें तीन से चार पॉइंट कारण बताए गए थे कि आजकल बहुत ज़्यादा बोरवेल हो गए हैं या सबमर्सिबल हो गए हैं, या इसमें जो ऑप्शन लिखे हुए हैं इन्हीं ऑप्शंस को दिया गया था, तो इनके बारे में पढ़ लीजिए। कई जगह मशीन लगाकर ज़मीन का पानी से निकाला जा रहा है, ज़मीन को पानी से निकाला जा रहा है। कई जगह मशीन लगाकर ज़मीन का पानी निकाला जा रहा है, ये है आपका एक पहला स्टेटमेंट। पेड़ों के आसपास और पार्क में ज़मीन को सीमेंट से पक्का कर दिया गया है, तो ये आपका दूसरा स्टेटमेंट है कि पेड़ों के आसपास और पार्क में ज़मीन को सीमेंट से पक्का कर दिया गया है। थर्ड ऑप्शन है तालाब जिसमें बारिश का पानी इकट्ठा होता था, अब ये नहीं रहे हैं, तो ये थर्ड ऑप्शन है आपका। और इसके अलावा क्या आप कोई भी कारण बता सकते हैं? क्या आप कोई भी कारण बता सकते हैं? तो अगर आप बता सकते हैं तो आप इसमें अपना कारण लिखिए, और नहीं बता सकते तो कोई बात नहीं। अब अगला है भूमिगत जल की कमी के कारण जनसंख्या, भूमिगत जल की कमी के कारण कौन-कौन से कारण हैं जिनकी वजह से भूमिगत जल कम हो गया है। तो पहला, जनसंख्या वृद्धि के कारण भूजल की बढ़ती मांग की वजह से। दूसरा कारण है सिंचाई एवं औद्योगिक कार्यों कार्यों के लिए मशीनों का प्रयोग करने से। तीसरा ऑप्शन है तालाबों, पोखरों जैसे जल के प्राचीन साधनों का रखरखाव न होने से। चौथा है घरेलू कार्यों के लिए पंप से ज़मीन के अंदर से अधिक पानी निकालने से। और चौथा है वर्षा के जल को एकत्र ना करने से। तो इन कारणों के बारे में आपको पता होना चाहिए अच्छे तरीके से, और इन्हीं कारणों में से आपसे पूछ लिया जाएगा कि भूमिगत जल की कमी के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो दिए गए विकल्पों में से आपको छांटना होगा। इनमें से तीन ऑप्शन ये दे दिए जाएँगे और एक ऑप्शन ऐसा होगा जो इनसे मैच नहीं कर रहा होगा तो उसे आपको ढूंढना होगा, तो उस पर आप टिक करेंगे। इस तरह से इसमें क्वेश्चन बनाए जा सकते हैं और ये पूरा ही पोर्शन आपके लिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि सीटेट में यहाँ से क्वेश्चन बन चुका है, मैं पहले भी बता चुका हूँ। तो इसको, इन सारे ऑप्शंस को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। प्राचीन काल से ही जल की महत्ता, उसकी सफाई और उसके स्रोतों, कुएँ, तालाब, नहर, बावड़ी इत्यादि का निर्माण जनता की भलाई का कार्य समझा जाता था। भारतीय शासक जल के महत्व और संरक्षण के प्रति जागरूक थे। मौर्य काल में लोग जल के महत्व से भली भांति परिचित थे और जल प्रबंधन की उत्तम व्यवस्था थी। यहाँ से ये पॉइंट आपके लिए इम्पोर्टेंट है। चंद्रगुप्त मौर्य के राज्यपाल पुष्यगुप्त ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। ठीक है, तो ये एक इम्पोर्टेंट फैक्ट है। चंद्रगुप्त मौर्य के राज्यपाल पुष्यगुप्त ने सुदर्शन झील का निर्माण करवाया था। सम्राट अशोक ने जगह जगह पर कुएँ खुदवाए, प्याऊ बनवाए। गुप्त शासकों के द्वारा भी जल के संरक्षण का कार्य किया गया। सम्राट स्कंदगुप्त, ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है कि सुदर्शन झील का पुनर्निर्माण या मरम्मत किसने करवाई थी, तो सम्राट स्कंदगुप्त ने सुदर्शन झील के पुनर्निर्माण का कार्य करवाकर लोगों के जल संकट को दूर किया था। सल्तनत काल में फिरोज शाह तुगलक द्वारा कुएँ एवं जलाशय के साथ कई बड़ी नहरों का भी निर्माण करवाया गया था। तो ये है। और भूमिगत जल के पुनर्भरण भरण की कौन कौन सी विधियाँ हैं, इन विधियों के बारे में हम लोग जान लेते हैं। मैंने खुद रजिस्टर पे नोट्स इसलिए नहीं लिखे क्योंकि इसमें बहुत अच्छे अच्छे चित्र बने हुए थे, इस वजह से मैंने सीधे इसी का फ़ोटो ले लिया है। जल की कमी को दूर करने के लिए आवश्यक है जल का संचयन एवं पुनर्भरण किया जाए। यदि हम वर्षा के जल को एकत्र कर भूमिगत जल के रूप में पुनर्भरण करते हैं तो हमें जल की कमी का सामना नहीं करना पड़ेगा। वर्ष के जल को भूमिगत जल में संचयन एवं पुनर्भरण की अनेक विधियाँ हैं। कौन सी कौन सी विधियाँ हैं? पहली है तालाब में वर्षा का जल एकत्र करना। ठीक है, तो ये सबसे इम्पोर्टेंट विधि है और इसी के तहत आप लोगों ने देखा होगा कि मनरेगा के तहत लगभग हर गाँव में अब फिर से तालाब खुदवाए गए हैं और उनमें पानी को इकट्ठा करना या एकत्र करने का काम किया जा रहा है। हालाँकि अभी भी बहुत काम करने की ज़रूरत है, लेकिन फिर भी शुरुआत तो हो ही गई है। दूसरा है छत से प्राप्त वर्षा के जल को पाइप के माध्यम से टंकी में एकत्र करना। तो ये कुछ यहाँ पे देख सकते हैं, छत पे वर्षा का पानी है और पाइप के द्वारा यहाँ एक पक्की टंकी बनाई गई है जिसमें वर्षा के पानी को एकत्र किया जा रहा है। फिर तीसरा ऑप्शन है पुनर्भरण गड्ढों के द्वारा जल संचयन करना।
कुछ पुनर्भरण गड्ढे बनाना और उनमें जल संचयन करना। और चौथा ऑप्शन है नलकूप द्वारा छत से वर्षा के जल को एकत्र करना। तो नलकूप द्वारा छत से वर्षा के जल को एकत्र करना, ये चौथा ऑप्शन है। इसके बाद चौदहवां चैप्टर है जल के गुण एवं जल प्रदूषण। ऐसे पदार्थ जिनमें बहने का गुण होता है उन्हें तरल पदार्थ कहते हैं। पानी का अपना कोई आकार नहीं होता। पानी जिस भी आकार के बर्तन में रखा जाता है उसी का आकार ले लेता है। पानी कटोरी या ग्लास में जो स्थान घेरता है वह उसका आयतन कहलाता है। तो पानी आ, किसी भी बर्तन में जो स्थान घेरता है वो उसका आयतन कहलाता है। तरल पदार्थों को उनके आयतन द्वारा ही मापा जाता है और इसकी इकाई लीटर होती है। इसकी इकाई लीटर होती है और मैक्सिमम जब हम लोग आयतन मापते हैं तो घन लीटर या इस तरह की चीज़ें, चीज़ों में कन्वर्ट हो जाता है। फ़िलहाल इसकी इकाई लीटर होती है जो हम लोग पानी मापते हैं। ऐसे पदार्थ जो किसी द्रव में घुल जाते हैं जैसे नमक, चीनी आदि, उनको विलेय पदार्थ कहा जाता है। <clears throat> तो इसके पहले हम लोगों ने बात की है <clears throat> पानी को नापने की इकाई लीटर होती है और आयतन अगर किसी चीज़ का नापते हैं तो वो घन लीटर में मापा जाता है। लेकिन इसके अलावा ऐसे पदार्थ, इसके बाद अगला पॉइंट ये है, ऐसे पदार्थ जो किसी द्रव में घुल जाते हैं, यानी अच्छे तरीके से जो घुल जाएं जैसे नमक, चीनी आदि, उनको विलेय पदार्थ कहते हैं। विलेय का मतलब घुलना होता है। विलेय पदार्थ जिस द्रव में घुलते हैं उस द्रव को विलायक कहते हैं या घोलने वाला कहते हैं। तो ये विलेय पदार्थ जिस चीज़ में घुलते हैं या जिस द्रव में घुलते हैं उसको विलायक कहा जाता है। कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं जो द्रव में नहीं घुलते हैं, उन्हें अविलेय पदार्थ कहते हैं, जैसे चौक पाउडर, रेत आदि। द्रव में किसी विलेय पदार्थ के घुलने पर विलयन बनता है। इसके बाद नेक्स्ट है, विलायक के ताप में वृद्धि होने पर विलेय की अधिक मात्रा घुल जाती है। जैसे मान लीजिए किसी बर्तन में आप चीनी डालते जा रहे हैं तो हो सकता है एक समय के बाद वो चीनी घुलना बंद हो जाए, लेकिन अगर पानी का ताप और बढ़ा दिया जाए तो थोड़ी बहुत चीनी और घुल जाएगी। तो वही यहाँ पे बताया जा रहा है, विलायक के ताप में वृद्धि होने पर विलेय की अधिक मात्रा घुल जाती है। कुछ ऐसे भी पदार्थ हैं जो जल में अविलेय हैं परंतु अन्य द्रवों में विलेय हैं, जैसे मोम व तारकोल जल में अविलेय हैं, जल में नहीं घुलते हैं मोम और तारकोल, बल्कि किंतु मिट्टी के तेल या पेट्रोल में ये सब घुल जाते हैं।
समान प्रकृति वाले पदार्थ समान प्रकृति वाले पदार्थों में ही घुलते हैं। पानी और तेल की प्रकृति विपरीत होती है, जिस कारण से पानी और तेल आपस में नहीं घुलते हैं। जो वस्तुएँ पानी में नहीं घुलती हैं, वे या तो पानी में तैरती हैं या वे डूब जाती हैं। तो दो ही चीज़ हो सकती हैं, जो वस्तुएँ पानी में नहीं घुलती हैं या तो उसमें डूब जाएँगी या तो तैरती रहती हैं। तो जो वस्तुएँ पानी से हल्की होती हैं वे पानी की सतह पर तैरती हैं और जो वस्तुएँ पानी से भारी होती हैं वे पानी में डूब जाती हैं। जल प्रदूषण, जल में घुलनशीलता के गुण के कारण कुछ ऐसे पदार्थ पानी में मिल जाते हैं जैसे साबुन, कूड़ा, कर, कचरा आदि, जो पानी को दूषित करते हैं। इस प्रकार जल के दूषित होने को जल प्रदूषण कहते हैं। इनके कारण पानी में सूक्ष्म जीव पनपते हैं जो बीमारियों का कारण बनते हैं। अपने आसपास देखो कि जल किन कारणों से प्रदूषित हो रहा है, तो बहुत सारे कारण हैं हमारे आसपास अगर हम लोग देखें तो, लेकिन उनमें से कुछ कारण ये हैं। कारखानों से निकला हुआ अपशिष्ट पदार्थ नदियों में छोड़ा जाता है, जिससे नदियों का जल प्रदूषित हो जाता है। कृषि कार्यों हेतु उपयोग में लाए जाने वाले कीटनाशक भी जल प्रदूषण का कारण होते हैं, क्योंकि जब कीटनाशक खेतों में डाले जाते हैं और मान लीजिए बारिश होती है या सिंचाई वगैरह होती है, तो वो जो कीटनाशक पदार्थ होते हैं पानी में घुल के और खेत से बहकर वो नहर जाते हैं, नहर में चले जाते हैं, नहर से होते हुए फिर नदियों तक पहुँचते हैं। तो इस तरह से भी जल प्रदूषित होता है। मानवीय क्रियाकलापों जैसे नदी, तालाब आदि में कपड़े धोना, पशुओं को नहलाना, स्वयं नहाना आदि के कारण भी नदियों और तालाबों का जल प्रदूषित होता है। इस जल का प्रयोग हम अपने दैनिक जीवन के विभिन्न कार्यों में करते हैं। तो ये इसके बाद ये इम्पोर्टेंट है और यहाँ से आपका क्वेश्चन भी बन सकता है, तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, ये इम्पोर्टेंट है पूरा पेज आपके लिए। दूषित जल से होने वाली बीमारियाँ, उनके लक्षण और बचाव के तरीके। तो रोग कौन सा है? पेचिश रोग है पहला, पेट में मरोड़ के साथ बार बार दस्त होना। पीने के लिए हमेशा स्वच्छ जल का सेवन करना चाहिए इससे बचाव के लिए। फिर दूसरा है टाइफाइड, इसमें तेज़ बुखार आता है, भूख ना लगना, सिर दर्द, ये सारी चीज़ें होती हैं और इसके लिए भी स्वच्छ पानी का उपयोग करना चाहिए। तीसरा है पीलिया, आँख, नाखून, पेशाब का पीला होना, ये सारे लक्षण होते हैं और इसमें भी पेयजल हेतु स्वच्छ जल का उपयोग करना चाहिए। चौथा है हैजा, ज़्यादा और लगातार उल्टी दस्त होना, स्वच्छ जल का उपयोग, खाने पीने के पूर्व हाथों की सफाई, ये सब चीज़ें हैजा से बचने के लिए हमें करना चाहिए।
इसके अतिरिक्त जल से होने वाली अन्य बीमारियाँ निम्नवत हैं। नंबर एक, मलेरिया। यह रोग मादा एनाफिलीज, तो इसको याद रखना, मलेरिया रोग किस मच्छर से होता है? मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है, जो इस परजीवी को मनुष्य के शरीर में छोड़ता है। इसमें रोगी को सर्दी और सिरदर्द के साथ बार बार बुखार आता है। इससे बचाव के लिए क्या करना चाहिए? मच्छरों को पनपने से रोकें, अपने घर तथा घर के आसपास गंदा पानी ना इकट्ठा होने दें। तीसरा है मच्छरदानी का उपयोग करें और चौथा है ऐसे कपड़े पहनें जो शरीर के अधिकांश भाग को ढक सकें। उपचार इसके लिए क्या किया जा सकता है? रोगी की डॉक्टर से जांच कराई जाए और इसे भी जानें, ये एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। सिनकोना वृक्ष की छाल से कुनैन नामक औषधि प्राप्त की जाती है। इस औषधि का उपयोग मलेरिया के उपचार में किया जाता है। तो ये एक सिनकोना वृक्ष की छाल से कुनैन नामक औषधि बनाई जाती है, जिसका प्रयोग हम लोग, जिस इस औषधि का उपयोग हम लोग मलेरिया के उपचार में करते हैं। डेंगू, दूसरा है डेंगू। डेंगू बुखार एडीज़ मच्छर, तो इनको ज़रूर याद कर लेना। जैसे आ, मलेरिया हो गया मादा एनाफिलीज के काटने से, और डेंगू हो गया एडीज़ मच्छर के काटने से फैलता है। एडीज़ मच्छर को टाइगर मच्छर भी कहते हैं। यह मच्छर हमारे घर के आसपास साफ व रुके हुए पानी में पनपता है। डेंगू के बुखार में रोगी को ठंड लगने के साथ तेज बुखार आता है, शरीर पर लाल चकत्ते हो जाते हैं, जोड़ों में दर्द रहता है। तो ये डेंगू के लक्षण हैं। इससे बचाव, अपने घर के आसपास अनावश्यक पानी एकत्र न होने दें, क्योंकि एडीज मच्छर रुके हुए साफ पानी में ही पैदा होते हैं। कूलर, पक्षियों एवं जानवरों के पानी पीने के बर्तन और फूलदान आदि का पानी कुछ दिन बाद एक बार खाली करके पुनः भरें। पूरी बाँह वाले कपड़े पहनने चाहिए, जिससे शरीर का अधिक से अधिक भाग ढका रहे। मच्छरदानी का प्रयोग करना चाहिए। उपचार क्या है डेंगू में? रोगी को दर्द एवं बुखार कम करने की कोई भी दवा स्वयं नहीं लेनी चाहिए। यह दवाएँ स्वास्थ्य के लिए हानिकारक हो सकती हैं। डॉक्टर की सलाह से ही दवा का प्रयोग करना चाहिए। फिर अगली बीमारी है चिकनगुनिया। यह रोग चिकनगुनिया विषाणु या वायरस द्वारा होता है। यह वायरस एडीज मच्छर के काटने से फैलता है। यह मच्छर दिन के समय काटते हैं। इसमें रोगी को जोड़ों में दर्द के साथ तेज बुखार होता है। इसके अतिरिक्त सिर दर्द, थकान, जोड़ों में सूजन, शरीर पर चकत्ते आदि लक्षण भी हो सकते हैं। इससे बचाव के लिए क्या कर सकते हैं? मच्छरदानी का प्रयोग कर सकते हैं। अपने आसपास पानी एकत्रित ना होने दें। समय समय पर कीटनाशकों का छिड़काव कराएँ और उपचार में आप डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं।
पानी को पीने योग्य कैसे बनाते हैं? तो पानी को पीने योग्य बनाने के लिए सबसे अच्छा उपाय पानी को उबाल कर ठंडा करके छानना है। इससे सभी रोगाणु नष्ट हो जाते हैं। शहरों और कस्बों में पीने का पानी बड़ी बड़ी पानी की टंकियों में संग्रह किया जाता है। इस पानी में ये आप याद रखना कि पानी में ब्लीचिंग पाउडर डालकर और शुद्ध कर जल की आपूर्ति की जाती है। इस प्रकार कुएँ के पानी में, कुएँ के पानी में लाल दवा यानी पोटेशियम परमैंगनेट मिलाकर पीने योग्य बनाया जाता है। जिस तरह वर्षा का जल मिट्टी की परतों से छनकर शुद्ध हो जाता है, उसी तरह दूषित दूषित पानी को छानकर प्रयोग प्रयोग योग्य बना सकते हैं। ये पंद्रहवां चैप्टर है और छोटा सा चैप्टर है, इसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं जल्दी से। डीजल एक प्रकार का ईंधन है, ये पाठ का नाम है यात्रा। डीजल एक प्रकार का ईंधन है जो पेट्रोलियम को कई चरणों में ठंडा करने से एक चरण में बनता है। इसका प्रयोग वाहनों, मशीनों, संयंत्रों आदि को चलाने में किया जाता है। और ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है इसका फुल फॉर्म सीएनजी का। सीएनजी का फुल फॉर्म हिंदी में भी आपको पता होना चाहिए और अंग्रेजी में भी। तो सीएनजी का इंग्लिश में फुल फॉर्म होता है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, और जिसको हिंदी में हम लोग कहते हैं संपीड़ित प्राकृतिक गैस। 200 से 250 किलोग्राम के संकुचित दबाव में गैसीय अवस्था में वाहनों में ईंधन के रूप में उपयोग में लाई जाती है। इसका उपयोग मुख्यतः वाहनों में होता है। सीएनजी के अवयव हैं मीथेन, ईंधन और प्रोपेन। मीथेन, ईंधन और प्रोपेन। यह गैस रंगहीन एवं गंधहीन होती है। यह हवा से भी हल्की होती है। तो सीएनजी में मेनली मीथेन और प्रोपेन होता है और यह गैस रंगहीन एवं गंधहीन होती है। यह हवा से भी हल्की होती है। और ये सीएनजी के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है कि सीएनजी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस के उपयोग से हमें बहुत से लाभ होते हैं, जैसे सीएनजी का उपयोग डीजल तथा पेट्रोल ईंधन दोनों वाहनों में किया जा सकता है। सीएनजी से प्रदूषण काफ़ी कम फैलता है। और तीसरा है, पेट्रोल और डीजल वाली गाड़ियों की तुलना में सीएनजी का खर्चा कम होता है। और लास्ट पॉइंट है, पर्यावरण के लिए सीएनजी गैस अच्छी मानी गई है। पेट्रोल और डीजल की तुलना में यह कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन ऑक्साइड और ऑर्गेनिक गैस कम उत्सर्जित करते हैं, तो इसलिए ये सीएनजी इम्पोर्टेंट मानी जाती है। तो ये आपका था पंद्रहवां चैप्टर। इसके बाद मिलते हैं हम लोग अगले सोलहवें चैप्टर से अगले पार्ट में। इस भाग में फ़िलहाल इतना ही। Thank you very much.